नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। लोकसभा चुनाव 2019 हमारे सामने है और इसका प्रथम चरण 11 अप्रैल को होने वाला है। आज लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए हम उत्तराखंड, जो कि एक पर्वतीय राज्य है, उसको उसकी राजनीति को लेकर हम चर्चा करने वाले हैं। आज हमारे साथ हैं vijay rawat जी, जो एक वरिष्ठ वामपंथी नेता हैं, भारत की कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के पूर्व राज्य सचिव रहे हैं, जिनका आंदोलनों का एक इतिहास रहा है। वह मजदूरों, छात्रों, किसानों के संघर्षों की आवाज़ को एक राष्ट्रीय पत्र संघर्षों की आवाज़ को राष्ट्रीय स्तर पर, राज्य स्तर पर और उत्तराखंड के गठन से पूर्व भी उठाते रहे हैं। vijay rawat जी, NewsClick में आपका स्वागत है। अभी लोग, जैसा कि आप जानते हैं कि लोकसभा चुनाव हमारे सामने हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे कि उत्तराखंड की जो वर्तमान जो राजनीतिक व्यवस्था है, जो राजनीतिक हालात हैं, उन पर आपका क्या कहना है? आपकी पार्टी भी अभी लोकसभा चुनाव में अन्य वामपंथी दलों के साथ दो सीटों पर दो सीटों पर आपकी पार्टी भी आपकी पार्टी भी लोकसभा चुनाव में दो सीटों पर अन्य वामपंथी दलों के साथ मिलकर चुनाव में जा रही है, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, कुछ कुछ सवालात तो हमारे मुल्क मुल्क से जुड़े हुए सवाल हैं, जिसको नकार करके हमारी पार्टी की राजनीति हो नहीं सकती। मैं उस पक्ष में नहीं जा रहा हूँ, लेकिन जो उत्तराखंड विशेष है उसकी जो राजनीतिक परिस्थिति है उस पर थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। और उसके बाद जो लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी जिसमें हमारी पार्टी डायरेक्टली चुनाव लड़ रही है, टिहरी लोकसभा सीट, उसकी जो खासियत है, विशेषताएँ हैं, उस पर भी थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। और इस चुनावी संघर्ष में निश्चित तौर पर इन तमाम सवालों को हम उठाएँगे। और हमारे जो प्रत्याशी हैं rajendra purohit, हम वो लड़ाई के मैदान में हैं, वो इन तमाम सवालों को जनता के बीच में ले जाने का प्रयास करेंगे। और जो दो प्रमुख पार्टियां चुनावी मैदान में हमारे ख़िलाफ़ हैं, उसमें भाजपा नंबर एक और नंबर दो जो कांग्रेस है, इसके ख़िलाफ़ हमारा जो संघर्ष है उसके बारे में हम चर्चा करने की कोशिश करेंगे। अभी आपको मालूम है कि हम लोग पहले उत्तर उत्तर प्रदेश का हिस्सा हुआ करते थे और उत्तर प्रदेश से निकल करके उत्तराखंड राज्य बना, एक जन, जनता का आंदोलन हुआ।
उस समय भी जनता के कुछ विशेष सवाल थे जिसकी वजह से वो उत्तराखंड से अलग होना चाहते थे। उनमें से एक सवाल तो कृषि से जुड़ा हुआ सवाल था, सीधा साधा। एक सवाल रोज़गार से जुड़ा हुआ था। एक सवाल पलायन का था। एक सवाल हमारे फॉरेस्ट राइट्स का था। एक सवाल हमारे ट्राइबल जो क्षेत्र हैं उनकी समस्याओं से जुड़ा हुआ सवाल था।
इसके साथ ही पर्वतीय एक जो वहाँ पे जो भौगोलिक स्थितियाँ हैं उनका मैदानी क्षेत्रों का भी एक बड़ा सवाल था कि लोगों की बड़ी मांग थी कि हम पर्वतीय राज्य बनाएंगे तो हमारा इस क्षेत्र का खासकर विकास होगा।
वो एक पक्ष था, लेकिन उसके पीछे जो बुनियादी सवाल थे उस क्षेत्र की जनता की, जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर रहते हुए वहाँ की जनता महसूस करती थी हल नहीं हो रहे हैं, इसलिए वहाँ एक जन आंदोलन हुआ और आखिर में ये उत्तराखंड राज्य बना। लेकिन इतने साल उत्तराखंड राज्य बनने के इतने वर्षों बाद भी जो सवालात तब उठते थे वो सवाल आज भी जस के तस हैं, उसमें कोई फ़र्क नहीं आया है। देखा जाए तो समस्याएं जटिल ही हुई हैं। मिसाल के तौर पर पलायन का सवाल ले लीजिए। आज की तारीख में दो जनपद ऐसे हैं, अल्मोड़ा और गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल, जहां एब्सोल्यूट टर्म्स में आबादी घटी है। हिंदुस्तान में कहीं नहीं हुआ। हिंदुस्तान में हर एक जनपद को आप देखते हैं तो आबादी आबादी बढ़ती है। यहाँ पर दो जनपद ऐसे हैं जहाँ की आबादी कम हुई है पहले के मुकाबले। ये बताता है कि किस गति से यहाँ से लोग पलायन कर रहे हैं। तो एक तो सीधी सादी बात यह है कि कृषि का संकट है, जो कृषि उनको होल्ड नहीं कर पा रही। दूसरा, ये पूरा क्षेत्र है जहाँ रोज़गार नहीं है। वो रोज़गार की तलाश में अपने जनपदों को, अपने गृह जनपदों को, अपने घरों को छोड़ करके पहले तो उत्तराखंड के मैदानी जो हिस्से हैं वहाँ आते हैं और उसके बाद जो हिंदुस्तान के महानगर हैं वहाँ जाते हैं, और ये निरंतरता में जारी है। ये जो बुनियादी मसला है ये हल हुआ नहीं। फिर सवाल आता है फॉरेस्ट राइट्स का, कि जंगल में जो हक और हकूक़ थे वहाँ जो रहने वाले लोग हैं, उन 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 राइट्स पर भी निरंतरता में अटैक होते जाते हैं, वो कम नहीं हुए हैं। और जो फॉरेस्ट राइट एक्ट बना भी था यूपीए वन के ज़माने में, उस पर भी इम्प्लीमेंटेशन इस पूरे क्षेत्र में हो नहीं रहा है। फिर सवाल आता है कि जो वहाँ की कृषि में जो चीज़ें पैदा हो रही हैं, मिसाल के तौर पर एक बहुत बड़ा क्षेत्र है जहाँ हम हम लोग चुनाव चुनावी मैदान में जा रहे हैं, जहाँ हॉर्टिकल्चर एक बहुत बड़ा पेशा है, जिसमें माल्टा है, सेब है, आपका नींबू है, या वेजिटेबल्स हैं, आलू हैं, दूसरी चीज़ें पैदा होती हैं, उनके मार्केटिंग का कोई नेटवर्क नहीं है कि वो कहाँ बिके। पहले तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस का सवाल आता है, वो नहीं है। फिर वो बिके कहाँ, उसकी मार्केटिंग का सवाल जो है बहुत जटिल है। वो 20 साल पहले भी था, वो आज भी है। तो नतीजा ये है कि जो कृषि से कुछ हो भी सकता है वो भी वहाँ की जनता को मिल नहीं रहा है। तो ये सारे सवालात जो हैं हमारे सामने हमारे सामने हैं। और जहाँ तक फॉरेस्ट राइट्स का सवाल है, ये सवाल कोई नया सवाल नहीं है इस क्षेत्र में। ये पूरे कुमाऊँ में, गढ़वाल में और इस इस हमारी जिस कंस्टिट्यूंसी में हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं इस क्षेत्र में भी ये सवाल 1930 से लेकर निरंतरता में आज तक जारी।
इसी से जुड़ा हुआ एक मेरा सवाल है कि आपने जैसे बात करी जंगल और ज़मीन के हक हकूक़ की लड़ाई की बात है, तो इसमें कम्युनिस्ट आंदोलन की एक विरासत रही है जो कि टिहरी रियासत के खिलाफ रही है, जो जो पर्वतीय राज जो पर्वतीय ज़िले हैं खासकर उनमें इस तरह की समस्याएं आती रही हैं, तो उसमें कम्युनिस्ट आंदोलन की क्या भूमिका रही है, कम्युनिस्ट आंदोलन की विरासत उसमें किस तरीके से आप देखते हैं उसको?
देखिए, हिंदुस्तान में कम्युनिस्ट पार्टी का गठन 1920 में हुआ और निश्चित तौर पर हम ये कह सकते हैं कि इस इस क्षेत्र में 1930, 20 और 30 के बीच में कम्युनिस्ट आंदोलन का के विचार का सूत्रपात हुआ। और यहाँ पर जो जनता के संघर्ष रहे हैं, जिसमें रमाई कांड एक बहुत बड़ा बड़ा संघर्ष है जो 1930 में हुआ था। 1930 में ही पेशावर कांड हुआ, जिसमें गढ़वाली सैनिकों ने जो है बगावत की, अंग्रेज़ों का हुक्म नहीं माना। और उसके एक नायक चंद सिंह गढ़वाली, जो बाद में कम्युनिस्ट आंदोलन के इस क्षेत्र में एक नेता बने। इसी प्रकार से पीसी जोशी, जो कम्युनिस्ट आंदोलन के बहुत बड़े बड़ा नाम है हमारे हिंदुस्तान में, वो भी अल्मोड़ा जनपद में ही उन्होंने अपना जीवन शुरुआत किया। तो एक तरह से ये जो पूरा विरसा है हमारा, इस ये मेच्योर हुआ इस इस पूरे इलाके में। और जो संघर्ष, जनता के संघर्ष हुए, कम्युनिस्ट पार्टी ने उन्हें अंगीकार किया। न केवल उनसे प्रेरणा ली बल्कि उन संघर्षों को तेज़ करने में अपनी भूमिका उन्होंने निभाई। हिंदुस्तान उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ, लेकिन जो टिहरी रियासत है उससे यहाँ की जनता को मुक्ति 1948 में मिली और वो भूल भूलने वाली बात नहीं है। 11 जनवरी 1948 हमारी पहली कम्युनिस्ट शहादत नागेंद्र सकलानी के रूप में, भोलू भंडारी के रूप में इसी टिहरी रियासत के अंदर हुई। तो कम्युनिस्ट आंदोलन की सक्रिय भूमिका वो दृष्टि वो सामने आती है।
कि जनता के आंदोलनों में, जनता के जो सवालात हैं उसमें कम्युनिस्ट पार्टी की भूमिका, जो हमारा विरसा है, जनसंघर्ष हमारा विरसा है और उसके साथ साथ जो जुड़ी हुई हमारी आंदोलनों में भूमिका है वो हमारी विरासत है। और हम समझते हैं जब हम इस चुनावी संग्राम में जा रहे हैं, इस संघर्ष में जा रहे हैं, तो इसी विरासत के संवर्धन के लिए, इस विरासत को आगे बढ़ाने के लिए, जन संग्रामों को तेज़ करने के लिए, जनता के मुद्दों को उठाने के लिए हम इस लड़ाई में हैं।
हमने राजशाही से तो एक मुक्ति पा ली, लोकतंत्र में आ गए, लेकिन उस लोकतंत्र में कहीं ना कहीं राजशाही परिवार का दबदबा रहा। जितने भी अभी तक टिहरी की अगर हम बात करें तो टिहरी में अभी तक जितने भी लोकसभा चुनाव हुए हैं उनमें अधिकांशतः जो है राज परिवार से ही संसद चुन के आए हैं। वो कभी कांग्रेस के रूप में, कभी निर्दलीय और अब भाजपा में वो हैं। तो इनकी एक विरासत है जो राजशाही परिवार से आ रही है और एक संघर्षों की विरासत है, तो उसको, उसको हम कैसे देख सकते हैं?
अब इसमें सबसे बड़ी बात तो यह है कि जिस राजशाही परिवार के ख़िलाफ़ जनता निरंतरता में संघर्ष में रही है और जिस संघर्ष की हम आज बात कर रहे हैं, उस राजशाही परिवार के साथ गठजोड़ करना, ये हमारी जो यहाँ पर पार्टीज़ हैं, रूलिंग पार्टीज़ हैं, कांग्रेस या भाजपा है, ये सवाल का जवाब तो एक्चुअली उनको देना चाहिए कि जिस परिवार के ख़िलाफ़, जिस विरासत के ख़िलाफ़ जनता निरंतरता में संघर्ष में रही है, जनता ने जिसके ख़िलाफ़ लड़ते हुए कुर्बानियाँ दी हैं, और ऐसा नहीं कि एक दो, सैकड़ों की तादाद में जनता जो है शहीद हुई, शहादत का रास्ता उन्होंने अंगीकार किया है। तो एक विरासत तो ये है संघर्षों की जिसको लेके हम चल रहे हैं, और एक विरासत वो है जो दमन की विरासत है जिसको लेकर के आज भाजपा खड़ी है। इससे पहले कांग्रेस भी खड़ी थी, कांग्रेस भी आज उसी रास्ते पर, इस कम से कम इस इस कंस्टिट्यूंसी विशेष में उसी रास्ते पर चल रही है। तो इसलिए हम समझते हैं कि दो विरसे हैं, एक जनसंघर्ष की विरासत है, एक राजशाही की दमनकारी विरासत है, जनता के सवालों को नकारने की विरासत है जिसको लेकर के भाजपा और कांग्रेस इस क्षेत्र में लड़ रहे हैं। तो निश्चित तौर पर हम लोग इस संग्राम में जनसंघर्षों की जो विरासत है उसको लेकर आगे जाने की बात कर रहे हैं। और हम, हमारी जनता से अपील है कि वो उस अपने विरसे को, जो उसका विरासत है, उसको मजबूत करते हुए आगे बढ़ने के हमारी जनता से अपील है और हम संग्राम में हैं। और किस किस चीज़ के ख़िलाफ़? खाली डायनेस्टी नहीं, यहाँ पर तो डायनेस्टी भी है और डायनेस्टी भी दमनकारी सामंतशाही की डायनेस्टी है जो आज भाजपा के पास है। तो भाजपा को हराना, उत्तराखंड को बचाना ये ज़रूरी है, लेकिन इसके साथ साथ वो जो दूसरी दूसरी परंपरा है, जो कॉम्प्रोमाइज़ की परंपरा है, जो सरेंडर की परंपरा है, जो कि जिसको कि कांग्रेस ने इस पर्टिकुलर कंस्टिट्यूंसी में, टिहरी विशेष में रिप्रेजेंट किया है, उसके ख़िलाफ़ भी हमारी लड़ाई है।
तो बुनियादी तौर पर तो ये है, लेकिन ये कंस्टिट्यूंसी कैसी है इसको भी समझना चाहिए। अभी कुछ दिन पहले यहाँ पर एक लेखक को सम्मान दिया गया, लीलाधर जगूड़ी को। कहाँ से आते हैं, कौन सी परंपरा का निर्वहन, तो उत्तरकाशी से आते हैं। और बड़े दूसरे लेखक मंगलेश डबराल हैं, दिल्ली में रहते हैं, कहाँ से आते हैं? वो टिहरी टिहरी से आते हैं। जर्नलिज्म के जगत में आप पाते हैं बहुत सारे लोग इसी क्षेत्र विशेष से प्रगतिशील जो हिस्से हैं उसके साथ उन्होंने जगह जगह पर संग्राम किए हैं। तो ये ये जो कंस्टिट्यूंसी विशेष है इसका एक अपना अपना चरित्र भी है। और जब मैं पत्रकारिता की भी बात करता हूँ तो मैं गढ़वाली गढ़वाली अखबार की बात करता हूँ कि रवाई कांड हुआ, बर्बर दमन हुआ, लेकिन एक पत्रकार एक अखबार को लेकर के सड़क में उतरता है, उसको जेल की सज़ा हो जाती है, जेल भी वो झेलता है। तो इस तरह की भी पत्रकारिता, प्रतिबद्ध पत्रकारिता का भी ये क्षेत्र रहा है। किसान संग्रामों का क्षेत्र तो रहा ही है, राजशाही के खिलाफ लड़ने का क्षेत्र रहा ही है, लेकिन ये दूसरा जो स्वतंत्रता संग्राम में जो दू, दूसरी परंपरा है, जो दू, दूसरा विरसा, उसका भी क्षेत्र रहा है। आखिर श्रीदेव सुमन कहाँ शहीद हुए, किसके खिलाफ लड़ते हुए शहीद हुए? वो तो कम्युनिस्ट नहीं थे। तो बावन में जब राज परिवार को कांग्रेस टिकट देती है तो बिट्रेयल किस चीज़ का करती है वो? वो जो स्वतंत्रता संग्राम का जो विरसा है उससे ही बिट्रेयल करती है, और ये बिट्रेयल आज तक जारी है। विजय बहुगुणा यहाँ से लड़े, कांग्रेस से लड़े, आज कहाँ खड़े हैं? सतपाल महाराज कांग्रेस से लड़े, आज कहाँ खड़े हैं? रायपुर रायपुर क्षेत्र का जो विधायक कांग्रेस से लड़ा, कांग्रेस से जीता, आज कहाँ खड़ा है? तो ये जो पूरा बिट्रेयल का इतिहास है, एक तरफ राजशाही को को समर्थन का, पुरजोर समर्थन का इतिहास, और दूसरा जनसंघर्षों के बिट्रेयल का इतिहास, वो कंटिन्यू कर रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज की तारीख में 18 साल 19 साल हो गए उत्तराखंड बने हुए, उत्तराखंड आंदोलन के भी बिट्रेयल का इतिहास है, उसके जो सवालात हैं वो एड्रेस नहीं किए गए। और उसके जो सवालात, हमने तो उत्तराखंड आंदोलन का विरोध किया है cpim, लेकिन जो सवालात थे, मूल सवाल थे, उनको हल करने का जो लड़ाई थी उसमें उस, उससे हम जुड़े रहे, तब थे और आज भी हैं।
जैसे कि अभी एक एक महत्वपूर्ण सवाल निकल के आ रहा है उत्तराखंड की राजनीति में। उत्तराखंड की जनसंख्या एक बड़ा हिस्सा एक सैनिक जो है एक आर्मी में जाता है, तो उनके एक सवालात अभी जो है लोकसभा चुनाव से गायब हैं, तो उसको आप किस तरह से देखते हैं?
आप आज भी देखते हैं कि सीआरपीएफ है, बीएसएफ है, असम राइफल्स है, यहाँ तक कि रॉ है, इसके जो एम्प्लॉयीज़ हैं तमाम जो रिटायर हो रहे हैं, उनके पास वो पेंशन की सुविधा नहीं है जो 1904 से पहले अन्य रिटायरीज़ को मिलती थी। अभी सरकार ने कहा पुलवामा के बारे में, हाँ हाँ, पुलवामा के बाद कहा कि जो पुलवामा में लोग मरे हैं उनको 2004 से पहले की पेंशन मिलेगी।
2004 2004 से पहले।
लेकिन बाकी का क्या होगा जो रिटायर हो रहे हैं, उनको कौन सी पेंशन देंगे आप? तो उनकी पेंशन का एक जो इस तरह के पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं उनकी जो पेंशन का सवाल है आज भी गौण है। हमारा मुद्दा है, हम उठाएंगे उसको। और निश्चित तौर पर जो एक्स सर्विसमैन है वो चिंतित है कि भाई क्या होगा। और फिर अल्टीमेटली कोई आदमी वहाँ मरता है, आप कहते हैं वो शहीद हो गया। आपको ये भी तो देखना चाहिए कि आखिर वो फ़ौज में जाता क्यों है, वो पुलिस में भर्ती क्यों होता है, वो पैरामिलिट्री फोर्सेस में क्यों जाता है। आज उत्तराखंड का रिक्रूटमेंट बहुत ज़्यादा है। मैं अभी पीछे नॉमिनेशन से पहले दो चार गाँव में गया, बहुत सारे मुझे रिटायर्ड फौजी मिले। मैंने एक से पूछा, भाई क्यों तुमने इंटरमीडिएट किया, तुम दूसरी नौकरी में क्यों नहीं गए? तो दूसरा रास्ता है ही नहीं। तो एक परंपरागत रास्ता है कि भाई फौज में भर्ती हो जाओ, इसलिए कि दूसरा दूसरा जॉब अपॉर्चुनिटी है नहीं। तो ये जो बुनियादी सवाल है इसको भी तो एड्रेस होना चाहिए कहीं ना कहीं।
अंत में मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप जनता से क्या अपील करते हैं, साथ खासकर, और आप जनता से क्या अपील करते हैं और मीडिया से क्या अपील करते हैं?
पेंशन वाले सवाल पर फिर आपके पास एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। अभी आज के अखबार में कि पेंशन फंड्स जो हैं वो किसी कंपनी में इन्वेस्ट हो गए, वो कंपनी डूब गई। अभी सरकार ने उसे कोटक को किसी को दे दिया उस कंपनी को मैनेज करने के लिए, महेंद्र कोटक को। लेकिन the pension funds were invested, वो कंपनी डूब गई। और आज सारी जो पेंशन फंड्स हैं उसको इस तरह से सरकार लगाने की बात कर रही है। तो ये तो बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि एक तरफ आप पेंशन दे नहीं रहे हैं जो पहले मिलती थी, दूसरी तरफ जो फंड्स आप ले रहे हैं उसका आप इस तरह से इन्वेस्ट कर रहे हैं कि वो, तो निश्चित तौर पर ये हमारा सवाल है। हमारे देहरादून में एक बहुत बड़ा विभाग है oil and natural gas commission, वो देहरादून बेस्ड, उसका हेडक्वार्टर देहरादून में है, पब्लिक सेक्टर है। What is happening to ONGC? ONGC का पैसा एक गुजरात के पीएसयू में लगा दिया गया है, some nine thousand eight thousand crores, last पाँच साल की बात है। देहरादून में डिफेंस इंडस्ट्रीज़ हैं, एक बड़ा भारी इलाका है जहां हमारे डिफेंस की इंडस्ट्रीज़ हैं। जब आप एच जैसे डिफेंस डिफेंस इंडस्ट्री को काम नहीं दे रहे हैं, जब आप डिफेंस इंडस्ट्रीज़ को प्राइवेट हैंड्स में डालने की बात कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पर ये हमारा सवाल है कि पब्लिक सेक्टर को बचाने का सवाल, जिसमें ऐसा पब्लिक सेक्टर है जिसके साथ हम लोग जुड़े रहे हैं। हमारे बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट ओएनजीसी में हमारे क्षेत्र के लोगों का हुआ है, बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट के सोर्सेज हैं डिफेंस इंडस्ट्रीज़, जो हमारे एक असेंबली सेगमेंट है पूरा रायपुर, आपके कुमाऊं में हेमपुर एक जगह, उसमें इन्वॉल्व हैं इंडस्ट्रीज़ में।
कि ये इंडस्ट्रीज़ में नया भर्ती हो नहीं रही, रिक्रूटमेंट हो नहीं रहा, और जो हैं इंडस्ट्रीज़ उनको भी सरकार औने पौने दाम में ख़राब करने की दायरे में है। अभी पाँच तारीख आ रहे हैं हमारे प्रधानमंत्री देहरादून में मीटिंग एड्रेस करेंगे। क्या बताएँगे वो डिफेंस इंडस्ट्रीज़ के बारे में, क्या बताएँगे वो एनजीसी के बारे में, जब वो गले तक इन दोनों दोनों सवालों पर वो वो डूबे हुए हैं। वो तो देश कह रहा है, राफेल के बारे में देश कह रहा है, ओएनजीसी के बारे में भी लोग कह रहे हैं, और किस तरह से ये इन इंडस्ट्रीज़ को प्राइवेट हैंड्स में देने की बात हो रही है। तो निश्चित तौर पर हम उठाएँगे सवाल को, और हमारी ज़िंदगी के साथ तो डायरेक्टली जुड़ा हुआ सवाल है। अगर ये डिफेंस इंडस्ट्रीज़ फोल्ड हो जाएँगी तो हमारे बच्चे कहाँ जाएँगे? इसके बाद एक और क्वेश्चन है जो जो उठ रहा है, और हम लोग तो जूझते रहे उससे।
तो उसके कुछ
उन्नीस सौ इकहत्तर में टिहरी डैम का की शुरुआत हुई बनने की, योजना आई, फिर बनना हुआ, वहाँ से लोग विस्थापित हुए। उन विस्थापितों के बहुत से सवालात आज भी हल नहीं हुए। ठीक है, कुछ कुछ लोग सेटल हो गए, कुछ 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 आ गए, बस गए, लेकिन बहुत बड़ा हिस्सा है जो जिनका ये जिनके मसले आज भी बाकी हैं। बहुत बड़ा डैम बनने जा रहा है क्या महाकाली पर, पंचेश्वर, उसमें चंपावत का एक बहुत बड़ा हिस्सा सबमर्ज हो जाएगा, नेपाल का भी होगा। वो डैम जो है वो टिहरी डैम से भी बड़ा होने जा रहा है। टिहरी में तो 50 स्क्वायर किलोमीटर की झील बनी थी, पंचेश्वर कह रहा है कि 200 स्क्वायर किलोमीटर की लेक बनेगी। 63 विलेजेस हमारी तरफ के, 23 विलेजेस नेपाल की तरफ के सबमर्ज हो जाएँगे। कहाँ जाएँगे लोग? ठीक है, डैम बनाइए, आपका काम है, बिजली भी चाहिए सब, लेकिन जो लोग डिस्प्लेस होंगे उनके बारे में तो सोचिए कुछ। और जो लोग काम कर रहे हैं उन योजनाओं में, power workers, power sector workers, उनकी हालत क्या है? उनका मिनिमम वेज नहीं है, उनके काम के घंटे नहीं हैं। तो ये बेसिक क्वेश्चंस हैं। और फिर ये सवाल कहीं ना कहीं बड़े सवाल से जुड़ते हैं, क्लाइमेट चेंज, एनवायरमेंटल डैमेज वगैरह वगैरह, जो बहुत से मध्यवर्गीय लोग उठाते हैं, जो हमें वोट नहीं देते, वो वोट देने कांग्रेस के साथ चले जाएँगे, भाजपा के साथ चले जाएँगे, लेकिन अल्टीमेटली ये भी तो सवाल आते हैं, कौन उठाएगा इनको? तो निश्चित तौर पर हम इन क्वेश्चंस को उठाएँगे। हमारे बहुत सारे साथी हैं, मित्र हैं जो पीपल साइंस मूवमेंट के साथ जुड़े हुए हैं, वो उठाते हैं इन सवाल सवालात को। तो ये तमाम सवालात हमारे इस टिहरी लोकसभा क्षेत्र में हैं, और जो हमारा कैंडिडेट है उसके बारे में बताना बहुत ज़रूरी है। वो सामान्य सामान्य कृषि कृषक परिवार का बच्चा है, वो वो सामान्य एक फौजी का बेटा है, जो हमारे यहाँ की नियति है। फौजी का बेटा होगा, भतीजा होगा, नहीं तो पड़ोसी तो होगा ही।
वो बंगाल आर्म पुलिस में उनके पिताजी काम करते थे, डेथ हो गई उनकी। वो ऐसे परिवार से वो लड़का है, वो इस पूरे क्षेत्र में सामंतों के ख़िलाफ़ लड़ा, ज़मीन के सवाल को लेकर लड़ा। वो एक ज़माने में विज्ञान आंदोलन में वैज्ञानिक जागरूकता के लिए सड़क पर उतरा। एक ज़माने में साक्षरता आंदोलन में वो सड़क पर उतरा।
जो है आपकी पार्टी के मुख्य आंदोलन क्या रहे हैं जिनको देखते हुए जनता आपको जो है वोट देगी?
आंदोलन हमारे इन्हीं सवालों के साथ जुड़े हुए आंदोलन रहे। हमारे बड़े आंदोलन अभी हाल में हड़तालें हुई हैं कई, जिसमें ट्रेड यूनियन की हड़ताल, डिफेंस एम्प्लॉयज़ की हड़ताल, फाइनेंशियल सेक्टर वर्कर्स की हड़ताल, इन तमाम जनता के जो संघर्ष हैं इसमें हमारे लोग शामिल रहे हैं। गन्ना गन्ना गन्ने का भुगतान का सवाल, पर्यावरण को बचाने का सवाल, ये तमाम जितने सवालात हैं जिनकी बात मैं कर रहा हूँ, इनमें कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में हमारे लोग शामिल रहे। अब ये ज़रूर है कि वो जो व्यापक फलक होता है जो मीडिया आजकल देता है, जो आनन फानन में राजशाही परिवार की एक महिला को उत्तराखंड की नेता बना देता है, वो मीडिया हमारे साथ तो है नहीं। हमें, हम कह रहे हैं कि ये हमारी विरासत है जो 1930 के किसान संघर्ष से लेकर के, हम 1930 से लेकर कहते हैं कि वो अखबारों में मेंशनड है, उससे पहले के भी संघर्ष हैं। बद्री सिंह असवाल की ढंडक है, खास पट्टी की ढंडक है, और सारी ढंडक माने हमारे टिहरी में कहा जाता था ढंड के आगे माने बवंडर करने वाला आ गया। ये किसान संग्रामों की जो गाथा है ये तो अपनी जगह पर है, लेकिन जो डॉक्यूमेंटेड है 1930, हम तो अपनी बात वहीं से शुरू करते हैं। और 1930 से के साथ चंद सिंह गढ़वाले भी जुड़े हुए हैं। 1930 के आंदोलन जो शुरू हुआ जिसमें आज़ाद पंचायत की मांग किसानों ने उठाई, जो आगे चल कर के टिहरी राजशाही के ख़िलाफ़ बड़ा आंदोलन बना, उसमें निश्चित तौर पर हमारे कम्युनिस्ट साथी जुड़े रहे हैं। और उसमें हमारे छात्र आंदोलन के लोग, जिसमें ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन एक ज़माने में होती थी, गोविंद सिंह नेगी डीएवी कॉलेज के छात्र नेता थे, बाद में उत्तर प्रदेश असेंबली में पहुँचे। विद्यासागर नौटियाल एआईएसएफ बनारस के नेता रहे साठ के दशक में, वो इसी इसी कंस्टिट्यूंसी के प्रोडक्ट रहे हैं। और बाद के आंदोलनों में इमरजेंसी के ख़िलाफ़ सलाउद्दीन, इमरजेंसी के ख़िलाफ़ दूसरे छात्र नेता, वो सब हमारे All India Student Federation, Student Federation of India, इससे निकले हुए छात्र हैं। तो हमारे टिहरी के एक ज़माने के सेक्रेटरी सावन चंद रमोला, वो Dehradun All India Student Federation, Kamra Ram Nautiyal Uttarkashi के नेता, वो स्टूडेंट फेडरेशन के। तो ये जो पूरी परंपरा है और स्वयं Purohit student federation student federation of India से जुड़े हुए नेता। तो एक विरसा वो है जिसको आपके modi जी डायनेस्टी डायनेस्टी चिल्लाते रहते हैं। इस डायनेस्टी की भी बात modi जी करें पाँच तारीख को तो बड़ा अच्छा होगा। जिस डायनेस्टी के साथ, जिस डायनेस्टी के प्रचार के लिए वो पाँच तारीख को देहरादून परेड ग्राउंड में आ रहे हैं। जब डायनेस्टी की बात करते हैं तो इस डायनेस्टी की भी बात करें वो। ये जो पूरी डायनेस्टी है, जो दमनकारी डायनेस्टी है, उसकी भी बात उन्हें करनी चाहिए। और एक हमारा विरसा है, हम, हमारी ये वैसी डायनेस्टी नहीं है, लेकिन हमारी भी तो विरासत है जो पीढ़ी दर पीढ़ी संघर्षों में, संग्रामों में दिखती है। तो ये दो दो विरासतों की लड़ाई भी है टिहरी में। एक वो दमनकारी विरासत है जिसको आशीर्वाद दे रहा है भाजपा, और एक हमारी विरासत है। और हम तो उस क्षेत्र में जो प्रगतिशील कांग्रेस हैं, जो जो कहते हैं कि हम प्रगतिशील हैं, हम सामंतों के ख़िलाफ़ हैं, हमारी तो उनसे भी अपील है कि सामंतों के ख़िलाफ़ जो लड़ाई है उसकी नुमाइंदगी इस कंस्टिट्यूंसी विशेष में कौन कर रहा है, आप उसके साथ शामिल होइए। तो मेरा तो इतना ही कहना है।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद विजय जी, आप हमारे साथ जुड़े। हमने एक उत्तराखंड की जो वर्तमान राजनीतिक परिद उत्तराखंड की जो वर्तमान राजनीतिक स्थितियाँ हैं उनको लेकर हमने चर्चा की। लोकसभा चुनाव में लोग अभी वोट डालने जा, जाएँगे तो वो इन मुद्दों को जो अभी विजय जी ने हमारे सामने रखे उनको रखेंगे, उनको देखते हुए वोट देंगे। तो हम भी, हमारी भी उनसे अपील है कि वो जन मुद्दों को, जन संघर्षों को, जनता की मांग, मांगों को, को उठाने वाली पार्टी को वोट दें और लोकसभा में एक जुझारू और एक अच्छे सांसद का चयन करें। हमारी आपसे यही विनती है। धन्यवाद। न्यूज़ क्लिक देखते रहिए।